Good morning students, standard seven, subject Hindi. Last में हम लोगों ने सच्चा हीरा कहानी थी वो हमने कंप्लीट की और आप लोगों ने अच्छी तरह से एग्ज़ाम भी कंप्लीट कर ली। तो आज हम फिर से ऑनलाइन स्टडी स्टार्ट कर रहे हैं। तो आज हम करेंगे ग्रामर का एक टॉपिक, करेंगे वर्तमान काल, भविष्य काल एंड भूतकाल। तो ओपन करो पेज नंबर 18 टेक्स्ट बुक। तो हमें पता है कि वर्तमान काल, बाद में भविष्य काल और भूतकाल, तीन काल होते हैं। पर लेकिन हमें कैसे पता चलता है कि वर्तमान काल, भविष्य काल और भूतकाल कौन सा सेंटेंस किस काल के हैं? तो आज हम इस प्रकार के टॉपिक में सीखेंगे कि वर्तमान काल कैसे बनता है, भूतकाल कैसे बनता है और भविष्य काल कैसे बनता है। तो पहला काल है हमारा वर्तमान काल। तो हम स्टार्ट करते हैं भाषा सज्जता। निम्नलिखित वाक्यों को पढ़िए। पहले हम वाक्य को पढ़ेंगे, बाद में हम वर्तमान काल का महत्व, उसका जो व्याख्या है वो समझेंगे। तो हम भी तुम्हारे साथ चलते हैं। आज स्कूल में छुट्टी है, रमेश बाग में खेलता है। अब यहाँ पे चलते हैं, छुट्टी है और खेलता है, ये तीनों के नीचे अंडरलाइन की है। अब हम उसका रीजन क्या है जानते हैं। उपर्युक्त वाक्यों में रेखांकित किए गए चलते हैं, छुट्टी है, खेलता है, ये शब्द क्रिया हो रही है, यानी कि अभी हो रही है। वर्तमान का, का, काल यानी प्रेजेंट टेंस, यानी कि अभी प्रेजेंट में वो क्रियाएं एक्शन हो रहे हैं, तो ऐसा बोध कराती है। तो हम देखते हैं कि क्रिया के जिस रूप से क्रिया हो रही हो ऐसा बोध होता हो उसे वर्तमान काल कहते हैं। यानी कि प्रेजेंट में जो होता है वो हम उसको वर्तमान काल बोलते हैं। समझ में आया? तो हम इसी प्रकार से नीचे है, निम्नलिखित वाक्यों में से वर्तमान काल की जानकारी देने वाले शब्दों को रेखांकित कीजिए। यानी कि आपको रेखांकित करना है कि आपको कौन से शब्द में से पता चलता है कि ये वर्तमान काल है। तो मैं उसे मैं, मैंने उसे फूल दिया, तो दिया यानी कि यहाँ पे दिया है वो वर्तमान काल दिखाता है। उसके बाद मैं बाजार जाता हूँ, तो यहाँ पे जाता हूँ प्रेजेंट में। बच्चे मैदान में खेल रहे हैं, तो क्या है, खेल रहे हैं, अभी खेल रहे। चूहे उछल कूद कर रहे थे, कर रहे थे, ये वर्तमान काल नहीं है, ये भूतकाल है, वो क्रिया हो चुकी है, अभी हो नहीं रही है। उसके बाद है वह विद्यालय जा रहा है, यानी कि अभी जा रहा है, तो ये रहा। उसके बाद हम प्रयाग जाएंगे, गए नहीं है, गए भी नहीं थे, अभी हम जाने वाले हैं, यानी कि ये फ्यूचर टेंस है, इसलिए ये वर्तमान काल नहीं है।
निम्नलिखित वाक्यों को पढ़िए। मीना कल मुंबई गई। हेमंत ने पत्र लिखा। माँ ने दिया जलाया। गीता ने पानी पिया। अब यहाँ पे सेंटेंस आपने देखे, वो कैसे है कि जो क्रियाएं हो चुकी है। तो उपर्युक्त वाक्यों में रेखांकित किए गए शब्द गए, लिखा, जलाया, पिया, क्रिया पूरी हो गई है, ऐसा बोध कराते हैं। ऐसे वो क्रिया हो गई है ना, अभी चालू नहीं है। तो क्रिया के जिस रूप से क्रिया हो गई हो, ऐसा बोध होता हो, उसे भूतकाल कहते हैं। समझ में आया? पास्ट टेंस हम जिसको बोलते हैं कि जो क्रिया हो चुकी है। तो निम्नलिखित वाक्यों में भूतकाल की जानकारी देने वाले शब्दों को रेखांकित कीजिए। तो मैंने उसे फल दिए, तो क्या होगा? दिए। पिताजी अखबार पढ़ रहे थे, तो क्या आएगा? पढ़ रहे थे। उसके बाद है गांधीनगर गुजरात में है, गुजरात में है, लेकिन ये पास्ट टेंस नहीं है, अभी वो वर्तमान में भी है, इसलिए ये वर्तमान काल है। ये चित्र आपको कल दूंगा, कल दूंगा, तो उसका क्या होगा? ये अभी दिया नहीं है, कल देगा, तो ये फ्यूचर टेंस है। उसके बाद यहाँ अक्सर सूखा पड़ता है, तो ये क्या है? पड़ता है, तो ये है भूतकाल। हम पहले सूरत में रहते थे, तो भूतकाल। सोमनाथ ज्योतिर्लिंग है, तो वो अभी भी है, यानी कि वो भूतकाल नहीं है, ये वर्तमान काल है। समझ में आया? अब हम देखते हैं तीसरे नंबर का काल। निम्नलिखित वाक्यों को पढ़िए। अब्दुल कल आएगा, लड़के शाम को खेलेंगे, मीना गुड़िया खरीदेंगी, डाकिया डाक लाएगा। यानी कि ऊपर जितनी क्रियाएं हुई है वो अभी तक हुई नहीं है, होने वाली है लेकिन नहीं हुई है। तो उपर्युक्त वाक्यों में रेखांकित किए गए शब्द आएगा, खेलेंगे, खरीदेंगी, लाएगा, क्रिया होने वाली है, ऐसा बोध कराते हैं। क्रिया के जिस रूप से क्रिया होने वाली हो, ऐसा बोध होता हो, उसे क्या कहते हैं? भविष्यकाल। तो निम्नलिखित वाक्यों में से भविष्यकाल की जानकारी देने वाले शब्द को रेखांकित कीजिए। तो माली बाग में से फूल चुनेगा, अभी चुना नहीं है, चुनेगा तो ये रहा। हम हिंदी सीखते हैं, अभी वो प्रेजेंट चल रहा है तो ये प्रेजेंट टेंस है, यानी कि वर्तमान काल। पिंकल कल कहानी की किताब लाएगी, अभी तक लाई नहीं है, लाएगी तो ये फ्यूचर टेंस। मैं शिक्षक बनूंगा, अभी बना नहीं है, ड्रीम है।
कोमल छठी कक्षा की छात्रा थी। छात्रा थी तो ये क्या हो गया? भूतकाल, पास्ट टेंस है। अनिल कल पतंग उड़ाएगा तो ये है फ्यूचर टेंस। मैं बस में जा रहा था तो ये है भूतकाल। तो क्रिया के जिस रूप से क्रिया के समय उसकी पूर्णता या अपूर्णता अपूर्णता का बोध हो उसे काल कहते हैं। और काल के प्रमुख तीन भेद है। कितने हैं? तीन, वर्तमान काल, भूतकाल और भविष्यकाल। समझ में आया? तो ये थे आज का हमारे ग्रामर का टॉपिक, वर्तमान काल, भूतकाल और भविष्यकाल। बहुत ही इजी है, सिर्फ हमें पीछे वाले शब्दों को ध्यान देना है कि क्रिया पूरी हो गई है, नहीं हुई है, प्रेजेंट है, पास्ट है या फ्यूचर टेंस है। तो पहले एक बार आप लोग ये पूरा टॉपिक एक बार रीड कर लोगे तो समझ में आ जाएगा। तो अब आप लोगों को ये दोनों पेज आप लोगों को नोटबुक में लिखने हैं। ओके।